कहते हैं कि धन संपत्ति के लिए आदमी कुछ भी कर गुजरता है। ऐसे ही एक मामला बड़नगर शहर की अंतर्गत गांव माधोपुरा का है। एक महिला पहले अपने पति को मरते ही अपनी दो बेटी छोटी छोटी बच्चियों को छोड़कर अपने परिचित व्यक्ति मुकद्दर से निकाह किया और जब वहां भी पहले से शादीशुदा मुकद्दर की पत्नी व परिवार में विवाद होने लगा तो वापस तलाक देखकर अपने पति की संपत्ति हड़पने के लिए ससुराल वालों के खिलाफ रिपोर्ट आदि करने पर आमला हो गई है। माधोपुर निवासी रईसा बी ने अपने पति कदीर के मरते ही अपने पड़ोस में रहने वाले मुकद्दर से निकाह कर लिया। स्वर्गीय कदीर झा बाबी सकुरन बी ने बताया है कि मेरा देवर करीम जो कि खेत पर गया था और वहां पर उसकी पत्नी रईसा खाना देने गई और वापस आकर घर पर उलूल जुलूल हरकत करने लगी। हम समझे कि उसकी तबीयत खराब हो गई होगी। उसका इलाज भी करवाया और उधर मेरे बच्चों ने जाकर खेत पर देखा तो मेरा देवर मृत अवस्था में पड़ा था। हमें उस समय समझ नहीं आया कि मेरे देवर की मृत्यु कैसे हुई, लेकिन एक दिन हमने मेरी देवरानी और उसके पड़ोस में रहने वाले मुकद्दर को उसके कमरे में देखा तो मैं समझ आया कि मामला कुछ गड़बड़ है। उसे काफी समझाया तो वह अपनी छोटी छोटी बच्चियों को छोड़कर अपने पड़ोस में रहने वाले मुकद्दर के साथ निकाह कर लिया। इस संदर्भ में मेरे देवर की जमीन के चक्कर में लड़कियों को अपने साथ रखने के चक्कर में उसने अनुभाग अधिकारी के न्यायालय में आवेदन दिया, जहां देवर की दोनों छोटी बच्चों ने उसके साथ जाने से मना कर दिया और हमारे पास मेरे पास रहने की सहमति दी। इस पर माननीय न्यायालय के दोनों बच्चे हमारे पास ही रह रही है, जिनकी पढ़े लिखे का खर्चा उठाना हमें होगा। इधर हमें पता चला कि अपने पति की जमीन को हड़पने के चक्कर में मेरे बेटे आदि के खिलाफ सच्ची झूठी रिपोर्ट कर उन्हें फंसाने की साजिश कर रही है, जबकि उसकी दोनों बेटियां उसके पास जाना नहीं चाहती। इस संदर्भ में हमारे संवाददाता द्वारा रईसा की दोनों बेटियां अजमत और सुन्नत से चर्चा की तो उन्होंने भी बताया कि हमारी मम्मी अच्छी महिला नहीं थी, हमें मारपीट की और हमारे अब्बाजान की मृत्यु के बाद वह हमें छोड़कर दूसरे घर में रहने चली गई। इधर सकुरन उनके परिवार के लोगों ने बताया है कि कुछ समय पूर्व भी मुकद्दर और कदीर के बीच में विवाद हुआ था। इधर रईसा से जब हमने फोन पर चर्चा की तो उनका कहना था कि मेरी बेटियों को जबरदस्ती मेरी जेठानी ने अपने कब्जे में कर रखा है। मैं मेरे पति की जमीन और बेटियों को वापस चाहती हूँ, जिससे मेरा निकाह हुआ था उससे मेरा तलाक हो गया। बड़नगर शहर से संवाददाता राधेश्याम सावरा की रिपोर्ट।
उसकी।
ये अभी जिसके साथ निकाह करा वो वो आदमी है।
हाँ हाँ वही है इसका मुकद्दर।
क्या नाम है इसका? ये कहाँ रहता है?
ये यहाँ पास में ही रहता है वो लिमडे के पास में।
तो ये मुकद्दर क्या आपके यहाँ घर इसके घर आता जाता था रईसा भी के?
हाँ आता था घर में से ही पकड़ा हमने।
अच्छा घर में से ही पकड़ा।
हाँ हाँ।
अच्छा अच्छा। तो अब ये बच्चों को आप ही पालोगी?
हाँ हम ही पालेंगे।
जैसे हमने सुना कि वो रईसा भी वापस आपके यहाँ आना चाह रही तो आप रखोगे क्या उसको?
हाँ आ रही नहीं रखे क्या करे उसको हमारे के बच्ची की ज़िंदगी खराब करेगा हमारा रिश्ता तोड़ा।
नहीं तो उसने दूसरी जगह निकाह कर लिया तो वापस निकाह करने के बाद अपने पुराने घर में वो आ सकती क्या?
अच्छे रखो अल्लाह मुंडो झुपाड़ लीधो।
हाँ। नहीं अब नहीं रखे हम वापिस।
उसको नहीं रखेंगे।
हाँ हाँ।
पर वो तो कह रहे कि मेरी बेटियाँ है, आपने ज़बरदस्ती इन बेटियों को रोक रखा।
आ, कोई बेटी ने बयान हो गया कोई हम तो कहीं भी नहीं करा।
मुंडो झुपाड़ी बात करे।
इसके अलावा इन बेटियों के कहीं बयान अयान हुए पुलिस के सामने या मजिस्ट्रेट?
हाँ बड़ा जज साहब ने वहाँ भैया बयान अमन कागज़
आप,
मुंडो हिंपाड़ लीधो।
भी मिली गयो कागज़ भी मिली गयो।
आपके भी हुए क्या?
मुंडो झुपाड़ी
ये बेटियों के बयान के कागज़ हैं।
हाँ ये बेटी के बयान के कागज़ है।
अच्छा ये अभी आपके पास ही रहेगी।
ये हमारे पास रही।
आप इनको पढ़ा लिखा रही हो।
हाँ।
अगर वो आना चाहे तो फिर?
आना चाहिए नहीं आवा था नहीं?
अच्छा अब एक छोटा सा प्रश्न और आपसे पूछेंगे।
हाँ।
जो कदीर भाई मर गए, उनकी कोई ज़मीन जायदाद है क्या?
हाँ। हाँ है।
कितने बीघा है?
साढ़े चार बीघा।
साढ़े चार बीघा।
हाँ।
तो कहीं ऐसा तो नहीं कि वो रईसा भी ज़मीन के चक्कर में ही आना चाह रही?
बस वो ज़मीन के चक्कर में ही है साहब।
उसको बेटियों से और घर से कोई लेना देना
हाँ किससे ही मतलब नहीं है, बेटी को ही मार डालेगी वो।
अच्छा
उसका आदमी को मार डाला तो बेटी को क्या पालेगी वो? और तीन तीन बेटी वहाँ भी छोड़ के रही है, कहीं आग लग रे।
वापिस होणार पूर्ण पेलाने कोणती रे?
ने वह पहला नहीं रिपोर्ट भी कदीर हमारे देवर लाखी थी इसके मुकद्दर के खिलाफ।
किसके खिलाफ? इनकी कोई झगड़ा वगड़ा हुआ था क्या? क्या झगड़ा हुआ था?
हाँ खेत पे वया, वो भैंस के चक्कर में वया तो भैंस बांधा है वो, ने वो बोली के लट उसने इस मुकद्दर आड़ी फेंकी। मेरे देवर ने उन मुकद्दर ने मारा, रिपोर्ट डाली रिपोर्ट डाली, मुकद्दर ने ये धमकी दी वहाँ कि आज तो छोड़ रहे हैं और फिर आइंदे ने ऐसा करेगा जान से खत्म कर देंगे।
और
तो दो महीना ढाई महीना हुआ जान से खत्म कर दिया।
उसके दो महीने बाद मर गया।
हाँ हाँ खत्म हो गया।
मतलब आपको ये शंका है कि कदीर कदीर की हत्या हुई।
हाँ उसने ही मारा। हाँ हत्या हुई, दोनों ने ही मारा।
ठीक, आपने इसकी पुलिस आपका
हाँ।
सुन्नत।
सुन्नत। अच्छा अजमत और सुन्नत, आपके पापा का नाम क्या था?
कदीर हाजी।
कदीर हाजी। अब कहाँ है वो?
वो अल्लाह के घर चले
अल्लाह के यहाँ चले गए। और आपकी मम्मी
वो निकाह करके भग गए।
निकाह करके भग गई।
हाँ।
किसके साथ निकाह कर लिया आपकी मम्मी ने?
मुकद्दर।
मुकद्दर के साथ।
हाँ।
ये मुकद्दर कौन है?
गोंदा का लड़का।
गोंदा जी का लड़का। तो वो आपके घर आता जाता था क्या?
हाँ।
और अभी आपकी मम्मी उसी के साथ रह रही हो निकाह करके?
हाँ।
आप किसके साथ रह रही हो?
भाई के साथ।
भाई के साथ। ये भाई कौन है?
ये बड़ी भाई।
बड़ी भाई है।
हाँ।
तो आप स्कूल जाती हो?
हाँ।
पढ़ने जाती हो?
हाँ।
तो बड़ी मम्मी के पास ही रहती हो।
हाँ।
अब आपकी मम्मी रईसा मम्मी के पास जाना नहीं चाहती?
नहीं।
क्यों?
क्योंकि वो हमें मारती थी।
वो मारती थी।
हाँ।
अगर वो प्यार से तुम्हें ले जाए और प्यार करे तो जाओगी?